Hello students, very good evening. This is Ankit Lillaha, Lillaha Education Center के चानल पे आज आपके लिए एक बहुत important अपडेट है. Correction window जो की open किया गया है CUET examinations के लिए. तो अगर आपने CUET के exam form भरे हैं और उसके अंदर में कोई भी correction आप करना चाहते हैं, तो आज 25 से लेकर के 31st of May तक में ये correction window आपके लिए open किया जा रहा है. But, please try and understand कि ये correction window अभी इससे में तुरंत लाइब नहीं दिखाई दे रहा है. ये correction window आपको कुछ समय में लाइब दिखाई दे जाएगा. इसकी notice CUET के website पर launch की गई थी, दिखाया गया था, लेकिन ये notice भी समय फिलाल विजबल नहीं है, ये पुरी के पुरी website खुली विए, फिलाल तो यहाँ पी notice भी अवलेबल नहीं है. तो correction window undoubtedly open किया गया है, बट अभी फिलाल वो active नहीं है, कुछ समय बाद वो आपस active हो जाएगा, तो आप एक्दम बेफिक्र रही है. correction window के अंदर में देखिए, आपको कौन कौन सी चीज़ें मिलेंगी, तो आप उसके अंदर में, अपने subjects के अंदर में, अगर आपने गलती कर दिया तो उनको alter कर सकते हैं, अगर आपने अपना, say for example, नाम गलत लिग दिया है, date of worth गलत लिग दिया है, father's name, mother's name, या 10th year 12th की क हो सकता है, कोई बदलाव हो, तो इसलिए we are not making an official announcement, showing the notice right now, जब ये notice वापस से एक बार website पर publish कर दिया जाएगा, तो हम लोग आपके साथ में, उस authentic notice के साथ में, फिर एक बार और एक वीडियो के, एक detailed discussion करेंगे, guiding you की correction window, कि थुरू आप कैसे कैसे करके, और कौन कौन से corrections कर सकते हैं, बट फिलाल के लिए परिशान मत होईएगा, इस हमें correction window inactive है, तो जब भी work करेगा, आपको हमारे चैनल पर update मिल जाएगा, तो जुड़े रही है हमारे चैनल के साथ में, सब्सक्राइब रही है, लेलाजू के सेंटर के चैनल को, एक बार bell icon जरूर से पैस कर कर दूब है, दूब को जो आएगा रही है.